Hey guys, welcome back to Amplifier Connection. तो गाइज कैसे हो? तो आज की वीडियो का टॉपिक है अपना कि भाई किसी भी एम्पलीफायर की साउंड के अंदर मान लो कोई भी हमिंग आ रही है, नॉइज़ आ रही है हमिंग की, ठीक है, तो उसको किस तरीके से आप ठीक कर सकते हो। और जो इस वीडियो में मैं टिप्स बताने वाला हूँ, जो जो चीज़ें बताने वाला हूँ, उन पे अगर आप गौर करोगे तो आपकी जो नॉइज़ है वो बिल्कुल हट सकती है आपके एम्पलीफायर से। जहाँ तक मैंने मेरा एक्सपीरियंस रहा है एम्पलीफायर असेंबल करने तक, तो एम्पलीफायर में कोई एक चीज़ की वजह से जो हमिंग है वो नहीं आती है, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, कभी किसी वजह से आती है, कभी किसी वजह से आती है, कोई एक चीज़ नहीं होती। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेना, हो सकता है आपके बहुत काम की चीज़ हो सकती है इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो होता है गाइज वो होता है हमारा जो एम्पलीफायर है उसकी वोल्टेज, उसका एम्पियर, ठीक है। जैसे मान लो किसी भी एम्पलीफायर को हम ओवर वोल्टेज से चला रहे हैं, ठीक है, तो उसमें नॉइज आ सकती है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि कोई न कोई जो पार्ट्स होता है वो डैमेज हो जाता है या फिर लीकेज करने लग जाता है, तो जिससे हमारे एम्पलीफायर के अंदर नॉइज आने लग जाती है। कई बार क्या होता है कि जैसे मान लो आ, हमने वैसे तो प्रॉपर चीज़ें लगा रखी हैं, जैसे मान लो ट्रांसफार्मर प्रॉपर लगा दिया कि हाँ इतनी वोल्ट का है, लेकिन कई बार क्या होता है जो मेन लाइट होती है घर के अंदर वो ज़्यादा आ जाती है कभी कभी, जिसके कारण जो ट्रांसफार्मर है उसकी आउटपुट भी बढ़ जाती है, यानी कि उसकी वोल्टेज भी बढ़ जाती है, तो जिसके कारण जो पार्ट्स हैं वो डैमेज होने का खतरा रहता है। और अगर प्रॉपर डैमेज नहीं होते तो वो लीकेज उनके अंदर कुछ न कुछ हो जाती है, जिससे कि जो Amplifier उसके अंदर नॉइज आनी स्टार्ट होती है, ठीक है। और इनके अंदर क्या होता है, देखो जैसे अभी मेरे पास एक Amplifier रखा हुआ है अभी, ठीक है, तो इनके अंदर क्या होता है, मेन चीज़ें होती हैं, हमारा जो बोर्ड होता है, प्रीएम्प होता है, ब्लूटूथ होती है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर हम नोट करें, जहाँ तक मैंने नोटिस किया है, जो हमारा मेन बोर्ड होता है, यानी मान लो जैसे चार सौ वोट है, दो सौ वोट है, दो सौ वोट, मतलब कोई भी आपका Amplifier है आपके पास, जो आपका मेन बोर्ड है, ठीक है, उसके अंदर हमिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, जहाँ तक मैंने नोटिस की है ये चीज़ें। जो नॉइज होती है वो ज़्यादातर हमारे या तो प्रीएम्प के अंदर होती है या फिर हमारी जो ब्लूटूथ होती है उसके अंदर होती है, ठीक है। अगर इनके अंदर भी आपकी कोई नॉइज नहीं है, आप आ, आपने अलग अलग करके इनको चला के देखा है, कोई नॉइज नहीं है, तो उसके अंदर फिर जो नॉइज का जो कारण रहता है वो रहता है हमारा ग्राउंड लूप, ठीक है। तो ग्राउंड लूप के बारे में बाद में बातें करेंगे। तो सबसे पहले हम बातें करेंगे जो प्रीएम्प है उसके बारे में और जो ब्लूटूथ कार्ड है अपना उसके बारे में, ठीक है।
तो आपको सबसे पहले क्या चीज़ देखनी है कि मान लो जैसे आपने असेंबल करा है अपना कोई भी Amplifier, तो उसके अंदर जैसे मान लो कोई मेन बोर्ड है आपका, ठीक है, मेन बोर्ड मान लिया हमने, ये हमारा मेन बोर्ड है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके अंदर पावर देंगे, ठीक है। पावर जैसे मान लो ये जो मेरा Amplifier है, ये जो बोर्ड है, मान लो जैसे पैंतालीस जीरो पैंतालीस पे चलता है, तो हम इसको पैंतालीस जीरो पैंतालीस वोल्ट दे देंगे और इस पे किसी भी प्रकार का कोई भी ना तो प्रीएम्प लगाएंगे, ना कोई ब्लूटूथ लगाएंगे, ना कोई स्पीकर प्रोटेक्शन लगाएंगे, ठीक है, अगर इस तरीके का है तो कोई भी। उसके बाद फिर हम इसको ऑन कर लेंगे। ऑन करने के बाद जो स्पीकर होता है उसको इसके साथ अटैच करेंगे। तो इसमें क्या होगा कि सबसे पहले हमारा जो मेन बोर्ड है वो टेस्ट हो जाएगा कि भाई इसके अंदर तो कोई हमिंग है या नहीं है, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद अगर मान लो आपके मेन बोर्ड में ही हमिंग है कोई, ठीक है, तो वो फिर आपका जो मेन बोर्ड है उसी में कुछ ना कुछ दिक्कत है, ठीक है गाइज। तो उसके बाद फिर क्या करेंगे हम, जैसे स्पीकर प्रोटेक्शन इसके अंदर ऐड कर लेंगे, ठीक है। अगर मान लो आपके पास कोई स्पीकर प्रोटेक्शन वाला बोर्ड नहीं है या फिर कोई और बोर्ड आप यूज कर रहे हो, जैसे छोटे बोर्ड मान लो यूज कर रहे हो, तो उसके अंदर स्पीकर प्रोटेक्शन लगाने की जरूरत होती नहीं है। तो मान लो हमने मेन बोर्ड यूज कर लिया, उसके बाद जैसे बड़ा बोर्ड है तो स्पीकर प्रोटेक्शन तो लगाओगे, या फिर इनबिल्ट उसके अंदर रहेगी तो वो एक मेन बोर्ड के अंदर ही आ जाएगी। अगर इनबिल्ट है तो वो मेन बोर्ड का एक पार्ट होगी, तो उसी के अंदर वो आ जाएगी। तो पहले आप उनको चेक कर लो। उसके बाद फिर क्या होता है, उसके बाद रहता है हमारा प्रीएम्प का सेक्शन, ठीक है। तो प्रीएम्प अगर मान लो हम इसके अंदर अटैच करते हैं, ठीक है, तो प्रीएम्प को हम क्या करेंगे अलग से, जैसे ये बारह जीरो बारह पे चलता है तो बारह जीरो बारह हम इसके अंदर पावर देंगे। बारह जीरो बारह देने के बाद क्या करेंगे, हम इसको इसके साथ अटैच कर देंगे। जैसे देख सकते हो ये मैंने अटैच कर रखा है। तो बोर्ड पे इसके अंदर जो सबसे मेन चीज़ होती है प्रीएम्प को अटैच कर रहे हो इसके साथ, तो इसमें क्या है, कुछ लोग देखते नहीं हैं ये चीज़ें, ऐसे ही कुछ भी इसको अटैच कर देते हैं, ऐसे नहीं करना होता। सबसे पहले हमें देखनी है आउटपुट, ठीक है। जो प्रीएम्प की आउटपुट है मान लो ये है, ठीक है, तो इसके अंदर तीन वायर होती हैं, एक ग्राउंड होता है और दो लेफ्ट राइट होती हैं। तो लेफ्ट राइट और ग्राउंड हमें देख के तब जाके इसके साथ कनेक्ट करना है, यानी कि इसका जो ग्राउंड है, इस बोर्ड का जो ग्राउंड है प्रीएम्प के ग्राउंड से कनेक्ट होना चाहिए, और इसका जो सिग्नल पॉइंट है इसके अंदर हमें जहां इनपुट देनी है सिग्नल, वो प्रीएम्प की आउटपुट लेफ्ट या राइट के साथ अटैच होना चाहिए, ठीक है। यानी कि मेन चीज़ है कि जो ये प्रीएम्प का ग्राउंड है आउटपुट के अंदर देख सकते हो, ये वाला जो ग्राउंड है बीच वाली तार, ये इसके ग्राउंड के साथ अटैच होना चाहिए। ये नहीं है कि ग्राउंड को हम इनपुट के अंदर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे नोट करने वाली होती है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा आपको, थोड़ा सा नहीं मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है इस इसका तो आपको, ठीक है, क्योंकि ऐसे कुछ भी मान लो आप कनेक्टर वनेक्टर यूज कर रहे हो इसके अंदर, तो कनेक्टर आपको देख के लगाने हैं, कहीं उल्टा सीधा ना कनेक्ट हो जाए, ठीक है गाइज। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद फिर आपको इस पे ब्लूटूथ नहीं लगानी है, ठीक है। ब्लूटूथ आपको इसके ऊपर नहीं लगानी है, आपको इसको डायरेक्ट जो ऑक्स केबल होती है हमारी जो मोबाइल के अंदर लगती है, ठीक है, उसको आप इसके साथ कनेक्ट करो। यहाँ पे इनपुट ये वाला जो सेक्शन है इसके साथ आप उसको अटैच कर लो डायरेक्ट, इसके ऊपर या तो सोल्डर कर लो या कनेक्टर लगा के आप इसको मोबाइल के साथ इसको पहले चला के देखो, प्रीएम्प जोड़ के इसे कनेक्शन करके मोबाइल से आप इसको चला के देखो। अगर कोई हमिंग है तो आपके जो प्रीएम्प सेक्शन के अंदर दिक्कत हो सकती है, या फिर आपने कोई कनेक्शन वनेक्शन सही नहीं किया है, ठीक है, या फिर आपके प्रीएम्प में कुछ न कुछ गड़बड़ है, सप्लाई के अंदर है, या तो फिर आपकी जो आईसीज हैं उनके अंदर है। अगर आपके ये कनेक्शन वनेक्शन होने के बाद, प्रीएम्प और मेन बोर्ड के कनेक्शन होने के बाद मोबाइल से आप चला के देख रहे हो तो कोई हमिंग नहीं है, तो फिर आपका ये एक प्रॉपर तरीके से ये जो सेटअप है ये कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद बचती है आपकी जो ब्लूटूथ सेक्शन होता है उसका नंबर आता है, ठीक है। तो उसमें फिर आपको क्या करना है, ब्लूटूथ लगानी है। ब्लूटूथ के लिए क्या होता है, जो पाँच वोल्ट की सप्लाई होती है वो बनानी पड़ती है। अभी आजकल बारह वोल्ट पे चलने वाले भी आते हैं, तो पाँच वोल्ट की सप्लाई अगर बना रहे हो आप, जैसे देखो मैंने यहाँ पे बना रखी है पाँच वोल्ट की सप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारी अठहत्तर जीरो पाँच होती है उसको आप चेसी से कनेक्ट जरूर करें और ग्राउंडिंग उसकी अच्छे से करें, ठीक है। उसके बाद ब्लूटूथ को दे के देखो, अगर ब्लूटूथ लगाने ऐसा करने के बाद अगर ब्लूटूथ लगाने के बाद आपका Amplifier साइलेंट चल रहा है तो ओके रिपोर्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या होता है कि कई बार क्या होता है, जो ये पावर सप्लाई होती है इसकी पाँच वोल्ट की ब्लूटूथ वाली, इसमें काफ़ी दिक्कत रहती है। ये प्रॉपर तरीके से लोगों को बनानी नहीं आती, क्योंकि ये एक ब्लूटूथ होती है जो इसको एक रेगुलेटेड बिल्कुल बढ़िया वाली सप्लाई की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो उसको बना के आप इसको चलाओगे ब्लूटूथ को तो अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर आप जैसे कोई चार्जर होता है जो अपना आ, पहले जैसे मोबाइल आते थे अपने छोटे वाले, तो उनके जो चार्जर होते हैं उनमें पाँच वोल्ट रहती है, तो वो लगा के आप ट्राई कर सकते हो, या फिर पाँच वोल्ट की कोई बैटरी है उससे आप लगा के ट्राई कर सकते हो। अगर बैटरी लगाने के बाद अगर पाँच वोल्ट की बैटरी लगा के अगर आप यूज कर रहे हो तो वो अगर प्रॉपर चल रहा है तो फिर आपकी जो पावर सप्लाई है पाँच वोल्ट वाली उसके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है, वो वहाँ से दिक्कत कर रही है, ठीक है। अगर बैटरी लगाने के बाद भी हमिंग आ रही है तो फिर आपकी जो वायरिंग है उसके अंदर कुछ न कुछ गड़बड़ है, ठीक है। अभी कई बार क्या होता है, अगर आप सिंगल बोर्ड यूज कर रहे हो, सिंगल बोर्ड अगर आप यूज कर रहे हो तो उसके अंदर हमिंग आने के चांसेस बहुत कम होते हैं। लेकिन जब आप मल्टीपल बोर्ड यूज करते हो, जैसे यहाँ पे मैंने तीन बोर्ड इसके अंदर असेंबल कर रखे हैं, ठीक है, तो जैसे मल्टीपल बोर्ड यूज कर रहे हो तो वहाँ पे हमिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, एक से अधिक ग्राउंड हो जाते हैं।
अलग अलग बोर्ड के अलग अलग ग्राउंड हो जाते हैं और अलग अलग सप्लाइयाँ अगर आप यूज कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा बेटर है। अगर एक सप्लाई से आप यूज कर रहे हो तो उसके अंदर भाई साहब मतलब ज़्यादा ग्राउंड होने के कारण इसका जो ग्राउंड लूप एक बन जाता है। और ग्राउंड लूप क्या होता है, किस तरीके से इसको हम ख़त्म कर सकते हैं Amplifier के अंदर से, उस टॉपिक पे एक अलग वीडियो आएगी, क्योंकि ग्राउंड लूप का जो टॉपिक है वो काफ़ी बड़ा है। अभी जो मैंने आप लोगों को पॉइंट दिए हैं, अगर आप इस तरीके से आपके Amplifier को टेस्ट करोगे तो गारंटी है कि आप एक अच्छा Amplifier बना पाओगे। ठीक है गाइस, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।